आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study of life by Rajesh sir. आज हम बात करेंगे biology ncertbiology के फर्स्ट ईयर के सिलेबस की। और फर्स्ट ईयर सिलेबस में एक टॉपिक है जिसका नाम है जीवों का वर्गीकरण, यानी कि सजीवों का वर्गीकरण। ओके, तो देख लेते हैं कि वर्गीकरण में सबसे पहले किसने वर्गीकरण किया था, वैदिक काल से ही या प्राचीन काल से ही। ओके, देख लेते हैं जीवों का वर्गीकरण यानी classification_of_organism। प्राचीन काल में एक आयुर्वेद के आचार्य थे जिनका नाम था चरक। उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था चरक संहिता। चरक संहिता में उन्होंने लगभग 200 प्रकार के जंतुओं को और तीन सौ, 340 प्रकार के पौधों का उल्लेख किया। इसके बाद में एक विद्वान आए जिनका नाम था अरस्तु। ओके, इसके बाद में अरस्तु जो ग्रीक दार्शनिक थे उन्होंने पौधों को वर्गीकृत करने की, अ, करने का प्रयत्न किया। तो देख लेते हैं कि उन्होंने किस तरह से पौधों को और जंतुओं का वर्गीकरण किया। अरस्तु एवं अन्य दार्शनिक ने चौथी और तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व, शताब्दी ईसा पूर्व ध्यान रखना कि 300-400 ईसा पूर्व जीवधारियों को वैज्ञानिक आधार पर वर्गीकृत करने का प्रयत्न किए। उन्होंने जीवधारियों को दो भागों में बांटा, जंतु और पादप में। ठीक है, जो आगे चलकर कैरोलस लीनियस ने इन्हें प्लांटी और एनिमल किंगडम में रखा। आगे देख लेते हैं कि अरस्तु ने जंतुओं को किस भागों, किस आधार पर बांटा और पादपों को किस आधार पर बांटा। तो देखिए, जो पादप थे उन्हें तीन समूहों में बांटा, उनके, अ, मतलब बॉडी स्ट्रक्चर के आधार पर, जिसका नाम शाक, शाक छोटे-छोटे प्लांट्स होते हैं, ठीक है, झाड़ियाँ उससे बड़े होते हैं, ट्री सबसे बड़े प्लांट में वर्गीकृत किया। ओके, जंतुओं को उन्होंने दो समूहों में बांटा, एक वे जिनमें लाल रुधिर पाया जाता है और दूसरे वो जिनमें लाल रुधिर नहीं पाया जाता है। ओके, आगे देख लेते हैं कि जो थियोफ्रस्टस थे उन्होंने पौधों को किस तरह से वर्गीकृत किया। अच्छा, थियोफ्रस्टस की एक पुस्तक थी जिसका नाम था, अ, हिस्टोरिया प्लांटेरम। कौन सी पुस्तक का नाम था? हिस्टोरिया प्लांटेरम। तो हिस्टोरिया प्लांटेरम में उन्होंने 480 प्रकार के पौधों को वर्गीकृत किया और इसीलिए उन्हें क्या कहा जाता है? फादर ऑफ बॉटनी, यानी कि वनस्पति विज्ञान का जनक भी कहते हैं। ठीक है, फादर ऑफ बॉटनी कौन है आपके? थियोफ्रस्टस हैं। ओके, फादर ऑफ जूलॉजी कौन है और biology कौन है? उनका नाम है अरस्तु। ओके, आगे देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में कैरोलस लीनियस है। कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था सिस्टेमा नेचर। सिस्टेमा नेचर होगा, कहीं इंग्लिश में आपको सिस्टेमा नेचुरी मिल जाएगा। सिस्टेमा नेचर में जीवों का नाम तथा आधुनिक वर्गीकरण किया। सिस्टेमा नेचर के नाम से सिस्टेमेटिक्स पढ़ा, वर्गीकरण विज्ञान पढ़ा। ओके, आगे देख लेते हैं कि इसकी व्याख्या के, अ, व्याख्या की इसी कारण उन्हें वर्गीकरण विज्ञान का जनक भी कहा जाता है, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसे कहा जाता है? कैरोलस लीनियस को। इन्होंने, अ, जो जीवों का वर्गीकरण किया था वो आधुनिक प्रणाली के आधार पर किया था। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं।
सर्वप्रथम जो लीनियस थे, लीनियस ने सर्वप्रथम दो जगत प्रणाली यानी कि टू किंगडम सिस्टम प्रतिपादित किया और उसमें जंतुओं और पादपों को, यानी कि पादपों और जंतुओं को क्रमशः किंगडम प्लांटी किंगडम प्लांटी में पादपों को रखा और किंगडम एनिमेलिया में, एनिमल में जंतुओं को रखा, वर्गीकृत करने का प्रयत्न किया। इसके बाद में आए थे हेकल। तो हेकल भैया ने जर्मन साइंटिस्ट थे हेकल, ठीक है? हेकल जो थे वो जर्मन साइंटिस्ट थे। उन्होंने तीसरे किंगडम की खोज की। एक तीसरा किंगडम खोजा गया जिसका नाम था प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में ऐसे जीवों को रखा जाता है जो यूकैरियोट और यूकैरियोट और एक कोशिकीय थे। यूकैरियोट थे और यूनिसेलुलर यानी कि एक कोशिकीय जीव थे। आई बात समझ में? नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अगला पॉइंट जो है कोपलैंड। तो कोपलैंड ने, कोपलैंड एक विद्वान थे तो कोपलैंड ने अन्य जगत मोनेरा प्रस्तावित किया और उसमें सभी प्रोकैरियोटिक जीवों को रखने की, रखने का प्रयास किया। ओके, उन्होंने मोनेरा में उन जीवों को रखा जिनमें सत्य केंद्रक नहीं पाया जाता है। प्रो का मतलब होता है आरंभी और कैरियोट का मतलब होता है केंद्रक, जिसमें आरंभी केंद्रक पाया जाता है, केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है और इनमें हिस्टोन प्रोटीन नहीं भी नहीं पाई जाती है। तो मोनेरा किंगडम में सभी बैक्टीरिया इत्यादि को रखा गया है। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। सन 1969, ये सन याद रखना आप, ये बहुत पूछी जाती है एग्जाम में। सन 1969 में आर एच विटेकर द्वारा एक पांच जगत वर्गीकरण पद्धति प्रस्तावित की गई थी, यानी कि five kingdom system प्रणाली सिस्टम प्रस्तावित की गई थी। इस पद्धति में कोशिका संरचना, उन्होंने पहले एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय या फिर प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के आधार पर जीवों को बांटा। फिर देखा कि बॉडी स्ट्रक्चर, थैलस संरचना और पोषण की प्रक्रिया, प्रजनन और जातिवृत्तीय संबंध के आधार पर जीवों को पांच जगतों में बांटा। ठीक है, अब हम बात करते हैं एक एक जगत की, संक्षेप में बात करेंगे, डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। ओके, तो हमारे चैनल पर आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर पुराने हैं तो चैनल को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जो उन्होंने पांच जगत वर्गीकरण दिया था, तो उसमें पांच जगत में कौन कौन से जगत हैं, उन्हें क्रम से रखा और उन पर चर्चा की। तो पहला जगत का नाम है जगत मोनेरा। जगत मोनेरा को किंगडम मोनेरा कहते हैं। ठीक है, इस जगत में एक कोशिकीय प्रोकैरियोट जीवों को रखा गया। इनमें सत्य केंद्रक नहीं होता है। जैसा कि मैंने बताया, इसमें सत्य केंद्रक का मतलब होता है कि केंद्रक के ऊपर झिल्ली नहीं पाई जाती है, आवरण नहीं होता है। तो ये केंद्रक में आवरण रहित होता है, इसलिए इसे इंसिपेंट केंद्रक कहा जाता है, शुरुआती केंद्रक कहा जाता है, आरंभिक केंद्रक कहा जाता है। ओके, इसमें जो डीएनए होता है वो सर्कुलर माध्यम में पाया जाता है और हिस्टोन प्रोटीन का अभाव होता है। इसके अंतर्गत जो जीव आते हैं उनका नाम है आर्की बैक्टीरिया, जो सबसे पुराने जीवों में गिने जाते हैं, अर्ध अर्ध जीवों में गिने जाते हैं। उसके बाद में आते हैं यू बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा को सबसे छोटे कोशिका भी कहा जाता है, यानी कि दुनिया की सबसे छोटी कोशिका जो है माइकोप्लाज्मा, और इस पर कोशिका भित्ति का अभाव होता है। जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं उन्हें ब्लू ग्रीन एल्गी कहा जाता है, क्योंकि इसमें फाइकोसाइनिन नामक एक वर्णक पाया जाता है, जिस वजह से इसे हम क्या कहते हैं, साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। ओके, जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं ये पादप की श्रेणी में आते हैं, लेकिन इनमें बैक्टीरिया के लक्षण ज़्यादा पाए जाने के कारण इसे बैक्टीरिया में ही अध्ययन किया जाता है। ओके, नेक्स्ट किंगडम की बात करते हैं। दूसरा जगत जो है, दूसरे जगत का नाम है किंगडम प्रोटिस्टा। दूसरा जगत जो है किंगडम प्रोटिस्टा। तो किंगडम प्रोटिस्टा में कैसे जीवों का रखा गया है, आपको पता है किंगडम प्रोटिस्टा की खोज किसने की थी, तो मिस्टर हैकल ने की थी। ओके, याद रखना। इस जगत में सभी जीव, इस जगत में सभी एक कोशिकीय यूकैरियोट, पॉइंट याद रखना, एक कोशिकीय यूकैरियोट जीवों को रखा गया है, जैसे डायटम्स, इसे समुद्री अखरोट भी कहा जाता है, डायनोफ्लैजिलेट्स, ठीक है, यूग्लीना, ये प्लांट प्लांट एंड एनिमल के बीच की संयोजक कड़ी माना जाता है, पैरामीशियम, इसे स्लीपर एनिमल क्यूल कहा जाता है, चप्पल के आकार का जीव कहा जाता है, स्लाइम मोल्ड, इन्हें कवक कहा जाता है, फाइटो, इसे रखा गया है फाइकोमाइसिटस में। ओके, अगला है अमीबा। अमीबा को तो आप जानते हैं कि ये कभी भी कैसा भी रूप ले लेता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। जो अगला जगत है, जगत, हाँ, अगला जगत है जगत कवक। कौन सा जगत है? जगत कवक, यानी कि किंगडम फंजाई। तो किंगडम फंजाई में कैसे जीवों को रखा गया है, तो इसमें वर्गीकृत करने का जो निर्णय लिया था आर एच विटेकर ने, पोषण विधियों के आधार पर इन्हें बांटा था। देख लेते हैं, इस जगत में उन जीवों को रखा गया है जो विषमपोषी हैं। कैसे हैं? विषमपोषी, और अवशोषण करके भोजन लेते हैं। कैसे करके? अवशोषण करके, ठीक है, अवशोषण, सॉरी, अवशोषण, ठीक है, अवशोषण विधि द्वारा भोजन लेते हैं। विषमपोषी तथा यूकैरियोट होते हैं। यह कार्बनिक पदार्थों का अवशोषण करते हैं। क्या करते हैं? अवशोषण करते हैं बच्चों, कार्बनिक पदार्थों का अवशोषण करते हैं। इन्हें पादप की श्रेणी में ही रखा जाता है। इनमें इनकी जो कोशिका भित्ति हो, कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है और इनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, इसलिए अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं और इन्हें एक अलग जगत यानी कि किंगडम फंजाई में रखा गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट किंगडम की।
ठीक है, किंगडम नेक्स्ट किंगडम थी, तो चौथा जगत जो है वो है किंगडम प्लांटी। ओके, चौथे जगत का नाम है किंगडम प्लांटी। इसके अंतर्गत पोषण विधियों के आधार पर जीवों को रखा गया है। तो इसके अंतर्गत जो जीव आते हैं वो स्वपोषी कोशिका भित्ति युक्त यूकैरियोट। एक पॉइंट में ही आप सारी बातें सीखने की कोशिश करें कि कोशिका भित्ति युक्त स्वपोषी यूकैरियोट जीवों को रखा गया है। इसमें सभी पादप आते हैं, जितने भी हरे पादप हैं जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है वो सभी इसी कैटेगरी में आते हैं किंगडम प्लांटी में। तो किंगडम प्लांटी को कई भागों में बांटा गया है, जैसे शैवाल, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट किंगडम की। अगला किंगडम जो है वो है एनिमेलिया। अगला किंगडम कौन सा है? एनिमेलिया, यानी कि जगत एनिमेलिया। जगत एनिमेलिया, इसके अंतर्गत बहुकोशिकीय जीवों को रखा गया है। बहुकोशिकीय जीव यानी कि जिन्हें हम मेटाजोआ कहते हैं, ठीक है, मेटाजोआ को रखा गया है। इसमें एक कोशिकीय जीवों को जो था, पहले इसी में एक कोशिकीय जीवों को रखा जाता था, लेकिन बाद में सुधार करने के बाद इसे एक कोशिकीय जीवों को रख दिया गया है प्रोटिस्टा में। इसमें बहुकोशिकीय जंतुओं को रखा जाता है। ओके, बहुकोशिकीय जंतुओं को। आगे देख लेते हैं कि पांच जगत किंगडम के रूपरेखा। तो पांच जगत जो किंगडम है यानी five kingdom system classification है, उसमें पहला किंगडम जो होता है वो मोनेरा है। पहला किंगडम कौन सा है? मोनेरा है। पहला है मोनेरा। मोनेरा में बहुत सारे नीले हरे शैवाल, बैक्टीरिया, ठीक है, और माइकोप्लाज्मा इत्यादि को रखा गया है। प्रोटिस्टा में अमीबा है, यूग्लीना है, अमीबा है, यूग्लीना है, पैरामीशियम है और एक कोश के शैवालों को भी रखा गया है। ओके, डाइटम्स हैं, डायनोफ्लैजिलेट्स हैं। अगला आता है किंगडम फंजाई। तो किंगडम फंजाई में सभी ऐसे पौधों को रखा गया है, ठीक है, जो जिनके अंदर क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है और सड़ी गली चीज़ों से अपना पोषण ग्रहण करते हैं अवशोषण करके। प्लांट्स में कैसे रखा गया है? प्लांट्स में सभी हरे पादपों को रखा गया है जिनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। ओके, अगला आता है किंगडम एनिमल्स। तो एनिमल्स में आप जानते ही हैं कि जितने भी एनिमल्स दुनिया में हैं, जो बहुकोशिकीय एनिमल जो हमें दिखाई देते हैं, चलते फिरते हमारा इधर उधर होते हैं, वो सभी एनिमल्स इसी में रखे गए हैं, यानी जंतु एनिमल्स किंगडम में रखे गए हैं। आगे बात करते हैं कि हम ये classification जो पढ़ते हैं उसे पढ़ने की आवश्यकता क्यों है, क्यों पढ़ना चाहिए। तो देख लेते हैं कि classification की आवश्यकता, वर्गीकरण लिखा है, वर्गीकरण की आवश्यकता, नीड फॉर classification, क्यों आवश्यकता होती है जीवों को वर्गीकृत करने के लिए। देख लेते हैं पॉइंट को, ध्यान से समझते हैं अगले पॉइंट को, ठीक है।
तो जो पहला पॉइंट है वर्गीकरण का, वर्गीकरण की आवश्यकता का, तो पहला पॉइंट है कि अध्ययन की सुविधा है। तो दुनिया में one point eight, one point seven से 1.8 मिलियन यानी कि 17 से 18 लाख जातियों का अध्ययन किया जा चुका है। तो उन सब जातियों का अध्ययन हम एक एक करके नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया है कि जीवों को हम बड़े-बड़े वर्गों में बांट लेते हैं, उनके एक जीव का अध्ययन कर लें तो उस वर्ग के सभी जीवों का अध्ययन हो जाता है। तो इसमें यही बताया गया है, देखो संसार में जंतुओं तथा पेड़ पौधों की लाखों जातियां ज्ञात हैं, इन सभी का एक साथ अध्ययन करना कठिन है। अतः इन्हें अध्ययन की सुविधा हेतु समान लक्षणों के आधार पर विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। किसी भी वर्ग विशेष के एक जाति जीव के लक्षणों का अध्ययन करने पर उसके अंतर्गत आने वाले सभी जंतुओं और पौधों के जानकारी मिल जाती है। ओके, सभी पौधों और जंतुओं की जानकारी मिल जाती है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे कि जैव विकास का प्रमाण। आप जानते हैं कि जैव विकास एक धीमी गति से चलने वाली प्रक्रिया है जो काफ़ी लंबे समय में होती है। ओके, देख लेते हैं कि जैव विकास के प्रमाण। तो जैव विकास के जो प्रमाण है, विभिन्न वर्गों में जीवधारियों का अध्ययन करने से जीवधारी का विकास क्रम का ज्ञान होता है। जीवों का वर्गीकरण जैव विकास का प्रमुख प्रमाण है। जैव विकास का प्रमुख प्रमाण है। यदि जंतु जगत का वर्गीकरण एक साथ प्रदर्शन किया जाए, जो जंतु जगत है उसका एक साथ प्रदर्शन किया जाए तो सरलतम संरचना वाले जंतुओं से जटिलतम संरचना वाले रचना वाले जंतुओं जंतुओं की ओर क्रमिक विकास स्पष्ट देखा जा सकता है कि हम जब अगर अध्ययन करें तो सबसे पहले आता है पोरीफेरा। अगर बहुकोशिकीय जंतुओं की बात करें तो पोरीफेरा में ऐसे जंतु रखेंगे जो कोशिकीय लेवल के हैं। उसके बाद आता है सिलेंट्रेटा जिसमें ऊतक लेवल के जंतु रखे गए हैं। फिर आता है प्लेटीहेलमिन्थीज तो उसमें अंग तंत्र के लेवल के जंतु को रखा गया है। तो इस तरह से सभी जीवों को वर्गीकृत किया गया है, देखने को मिल सकता है स्पष्ट विकास क्रम। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगला जो पॉइंट है नए जीवों की खोज। तो आप जब भी जीव विज्ञान का अध्ययन करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं ऐसी कड़ियाँ मिल जाएंगी जहाँ पर जीवों को नहीं खोजा गया है। तो जातिवृत्तीय ढंग से किए गए वर्गीकरण में कहीं कहीं जातिवृत्तीय ढंग से जो फाइलोजेनेटिक टाइप से classification किया गया है उसकी बात करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। वर्गीकरण में कहीं पर अज्ञात जीवों की कमी दिखाई देती है, अतः इस आधार पर जीवों का वैज्ञानिक नए जीवों की निरंतर खोज में, जो जीव वैज्ञानिक हैं वो नए जीवों की खोज में निरंतर प्रयत्नशील रहते हैं। उन्हें पता रहता है कि यहाँ पर इन जीवों को नहीं खोजा गया है, तो नए जीवों की खोज के लिए प्रयत्न रहते हैं। तो नए जीवों की खोजों के लिए हमें classification का अध्ययन करना चाहिए, जीवों को वर्गीकृत करना चाहिए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं।
संग्रहालय में रखरखाव, संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, म्यूजियम में जो जीवों को रखा जाता है वो वर्गीकरण के आधार पर रखा जाता है। ओके, तो वर्गीकरण के आधार पर ही विभिन्न जंतु तथा वनस्पति संग्रहालय में दुर्लभ जंतुओं तथा पौधों के रूप व्यवस्थित ढंग से रखे जाते हैं। ठीक है, जो जंतु और पादप होते हैं उनके प्रारूप जो होते हैं यानी कि स्पेसिमेन, उन्हें व्यवस्थित ढंग से रखा जाता है classification के आधार पर। ओके, तो वर्गीकरण पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट है देखिए आप। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे तो अनुकूलता का ज्ञान। अगर हम जीवों का अध्ययन करें तो उनमें एडाप्टेबिलिटी के बारे में ज्ञान होता है, एडाप्टेबिलिटी के बारे में नॉलेज होती है। ठीक है, तो वर्गीकरण से जीवन के अनुकूलन के विषय में भी पता चलता है। किसी विशेष वातावरण में पाए जाने वाले जीवों में आकार एवं अंगों में समानता होती है। जो विशेष वातावरण में पाए जाने वाले, जैसे डार्विन की फिंचें इसका एग्जाम्पल आ जाती हैं, तो उनने वातावरण के आधार पर अपने अंदर परिवर्तन पाए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट नहीं है, बस इतना ही आज के लिए। और पूरी वीडियो देखने के लिए thank you for watching. Okay, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.